नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का exam guruji by arvind sir YouTube channel में। मेरे प्यारे भाई, आपकी परीक्षा नज़दीक है, नज़दीक क्या गाइस कुछ ही घंटे शेष आपके बचे हैं और मैं आपके लिए गाइस एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूँ, बहुत ही ज़्यादा खास है आपके लिए, ठीक है। और मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, सिंधु घाटी का स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? जल्दी से आंसर देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखो गाइज आप जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए, ये हमारा क्विक रिवीजन होगा या फिर कहा जाए तो ये गाइस हमारी फास्ट रिवीजन क्लास होगी, ठीक है, क्योंकि अब गाइस समझाने की ज़्यादा टाइम नहीं बचे हैं, है ना, तो जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए ताकि हम कम समय में अपने पूरे प्रश्न को कवर कर पाएँ। तो देखो सिंधु घाटी का स्थल कालीबंगा जो ये किस प्रदेश में है? राजस्थान में है। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में पड़ता है, ठीक है। कालीबंगा जो है मेरे प्यारे भाई, इसका मतलब होता है काली रंग की चूड़ियाँ। कहीं कहीं आपको गाइस अगर एग्जाम में मिल जाता है कि कालीबंगा का मतलब क्या है या कालीबंगा का अर्थ क्या है, तो काली रंग की चूड़ियाँ। नेक्स्ट, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है बात कर रहा है। बिल्कुल आप मेरे प्यारे भाई निश्चिंत होकर के एग्जाम देने चाहिए। और देखो हमारा गला बैठ गया है आपकी क्लास लेते लेते गाइस, थोड़े बहुत स्वास्थ्य में गड़बड़ी भी आ गई है, लेकिन कोई बात नहीं, एग्जाम देने का मौका बार बार नहीं मिलेगा। गला बैठ गया है गाइस, काढ़ा वगैरह पी लेंगे, सब कुछ सही हो जाएगा, है ना, लेकिन एग्जाम देने को आपको दोबारा नहीं मिलेगा। तो इसलिए मेरे प्यारे भाई मैं आपकी जितनी ज़्यादा मदद कर सकता हूँ, हर संभव हमारी कोशिश जारी है और ये गाइस आपकी जारी रहेगी अगले कुछ ही घंटों तक। देखो प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा गाइस वो है मुख्यतः नगर में निवास करते थे। क्यों? क्योंकि गाइस ये नगरी नहीं थे, जबकि जो वैदिक सभ्यता थे, जो गाइस आर्य थे, वैदिक सभ्यता से संबंधित थे, और ये गाइस ग्रामीण थे। कैसे थे? ग्रामीण थे, ना कि नगरी। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी है? यानी गाइस देवनाम प्रियदर्शी किसका नाम है, बताएंगे क्वेश्चन नंबर तीन। और मेरे प्यारे भाई सबसे पहले एनालिसिस के लिए आप चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि गाइस जैसे ही Question Paper वहां से छूटे, यानी कि जैसे ही क्वेश्चन देकर बच्चे निकलें, मुझे Question Paper मिले, तुरंत मैं आपका एनालिसिस करवा दूँ, ठीक है। तो जो भी प्यारे भाई बहन, जो भी मित्र चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब तो जरूर कर लेंगे। देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसका नाम देवनाम प्रियदर्शी है? राइट हो जाएगा, वो हो जाएगा मौर्य वंश के शासक अशोक। कि कौन है गाइस? अशोक को देवनाम प्रियदर्शी के नाम से भी जाना जाता था। राइट आंसर क्या हो जाएगा भैया आपका? ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने, अजंता कलाकृतियां जो हैं ये किससे संबंधित हैं? अजंता कलाकृतियां जो हैं ये किससे संबंधित हैं? क्वेश्चन नंबर चार, बहुत बढ़िया, किससे हैं? अजंता की जो कलाकृतियां हैं गाइस ये गुप्त काल से संबंधित हैं। राइट हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी। नेक्स्ट, किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ है? किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ है? बहुत बढ़िया मेरे प्यारे भाई, किसका? औरंगजेब का। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला है कि मैं अनीश्वरवादी क्यों हूँ, शीर्षक की पुस्तिका लिखी गई है। क्वेश्चन कहने का मतलब ये है गाइस कि मैं अनीश्वरवादी क्यों हूँ, ये गाइस पुस्तक है, इसके जो शीर्षक है गाइस इसके लेखिका कौन है या गाइस कहा जाए लेखक कौन है, जल्दी से आंसर देंगे। एग्जाम की दृष्टि से आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा भगत सिंह के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात आपसे क्या कह रहा है कि भारत के जो अंतिम वायसराय थे ये कौन थे? क्वेश्चन नंबर सात, भारत के जो अंतिम वायसराय थे ये कौन थे? जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए, राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखो भैया आपसे यहाँ पर कह क्या रहा है कि जो भारत के अंतिम वायसराय थे ये कौन थे? अंतिम पूछ रहा है ना, हो जाएगा आपका माउंट बेटन। कौन थे? माउंट बेटन थे। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस भारतीय क्रांतिकारी ने सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी के गठन में सक्रिय सहयोग दिया था? गजब का क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांस हैं। किस भारतीय क्रांतिकारी ने सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी के गठन में सक्रिय सहयोग दिया? राइट हो जाएगा रास बिहारी बोस ने। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला आपके सामने नेहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? कुल मिलाकर के क्वेश्चन कहने का मतलब यह है कि जो सर्वदलीय सम्मेलन हुआ ये 1928 में हुआ, इसकी अध्यक्षता किसने की? क्वेश्चन नंबर नौ राइट हो जाएगा डॉक्टर अंसारी ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, गीता रहस्य नामक ग्रंथ जो है ये किसके द्वारा लिखा गया? देखो गाइस कुछ पता नहीं है कि एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन आ जाए। हो सकता है कि मैं अभी ये क्वेश्चन आपको पढ़ा रहा हूँ गाइस, ईश्वर की इच्छा हुई यही क्वेश्चन आ जाए, या हो सकता है गाइस मैंने आपको दो दिन पहले सेट पढ़ाया है उसमें से आ जाए, है ना। लेकिन आएगा तो मेरे प्यारे भाई हमारे में से ही है, मैं आपको पूरा दावा बता रहा हूँ, क्योंकि डेढ़ सौ गाइस, डेढ़ सौ लगभग एक सौ बावन पचपन practiceset हो गए हैं, तो एक सौ बावन पचपन पर practiceset का मतलब होता है कुछ, है ना। तो इसीलिए गाइस अगर आपने पूरा practiceset किया है तो निश्चित है कि आपको एग्जाम में ज़रूर क्वेश्चन मिलेंगे। गीता रहस्य नामक ग्रंथ जो है किसके द्वारा लिखा गया? बीजी तिलक यानी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है ये कहाँ से होकर गुजरती है? अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है ये कहाँ से होकर के गुजरती है? बहुत बढ़िया, कहाँ से होकर के गुजरती है? 180 degree, option number B correct answer हो जाएगा। इंदिरा पॉइंट जो है ये किसका दक्षिणी नोक है? इंदिरा पॉइंट जो है ये किसका दक्षिणी नोक है? बहुत बढ़िया, किसका है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का। ए आंसर आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? गोरखपुर जो है ये किस नदी के तट पर है? क्वेश्चन नंबर तेरह। बहुत बढ़िया, किस नदी के तट पर है गाइस? ये आपका है Rapti, option number C correct answer हो जाएगा। अगला, निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? निम्न में से किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? बहुत बढ़िया मेरे प्यारे भाई, किस राज्य में? वो हो जाएगा आपका तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर सी जो है ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला, खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा भारतीय क्षेत्र अधिक समृद्ध है? खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा भारतीय क्षेत्र अधिक समृद्ध है? राइट हो जाएगा छोटा नागपुर का पठार, ऑप्शन नंबर डी जो है ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला, आधुनिक आर्य शास्त्र के जनक जो हैं ये किसे मान कौन जाने जाते हैं? गाइस यहाँ पर आर्य नहीं, यहाँ पर ये अर्थ लिखा है, ठीक है, आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक यानी गाइस जो मॉडर्न इकोनॉमिक है उसके जो गाइज जनक हैं वो एडम स्मिथ माने जाते हैं। ऑप्शन ए आपका जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी बात आप याद रखिएगा गाइज की अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो सबसे पहले पुरस्कार दिया गया है वो किसे दिया गया है? अमर्त्य सेन को। अगला आपके सामने क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देख लीजिए। निम्न में से कौन सी विशेषता भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है? आपको इसमें यह बताना है कि इसमें कौन सी विशेषता भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है। ध्यान दीजिएगा भैया, नहीं है बात कर रहा है। राइट हो जाएगा मेरे प्यारे भाई बहन, जो भी यहाँ पर बता रहे हैं उद्योग की प्रधानता, ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय का मुख्यालय जो है ये कहाँ पर है? केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय का मुख्यालय कहाँ है? क्वेश्चन नंबर एटीन, बहुत बढ़िया, कहाँ पर है? केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय का मुख्यालय जो है ये दिल्ली में है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना के तहत हरित क्रांति की शुरुआत की गई? निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना के तहत हरित क्रांति की शुरुआत की गई? गजब का क्वेश्चन है। राइट हो जाएगा तृतीय पंचवर्षीय योजना के तहत, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। संयुक्त क्षेत्र की अवधारणा का तात्पर्य जो है ये क्या है? क्वेश्चन नंबर बीस, संयुक्त क्षेत्र की अवधारणा का तात्पर्य जो है यह सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र के उद्योग के मध्य सहयोग से। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। कहने का मतलब यह है कि संयुक्त क्षेत्र की अवधारणा का तात्पर्य सार्वजनिक क्षेत्र और जो गाइस सार्वजनिक क्षेत्र है और उसके मध्य जो सहयोग है गाइस वो निजी क्षेत्र के उद्योग से। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। अगला, निम्न में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिकी दोनों में साझी पाई गई है? यानी गाइस भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझी पाई गई है, या गाइस कहा जाए तो भारत के संविधान में और अमेरिका के संविधान में दोनों गाइस साझा है, ठीक है, मतलब दोनों उभयनिष्ठ हैं, मतलब दोनों मिलते हैं। इसका आंसर आप बताएंगे। राइट हो जाएगा संविधान की व्याख्या के लिए संघीय उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के निर्माण में गंभीर प्रभाव जो है यह किस देश के संविधान ने छोड़ा? जल्दी से आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। और जो भी प्यारे भाई बहन, जो भी प्यारे मित्र हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ताकि गाइस जैसे ही आपको Question paper हमें मिले गाइस तुरंत मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं, ठीक है। तुरंत गाइस मैं आपको उसका एनालिसिस करके बता दूं। जैसे ही क्वेश्चन का जैसे ही गाइस पेपर खत्म होता है तुरंत मैं आपको एनालिसिस करके बता दूंगा, ठीक है। तो अभी के भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस अभी बहुत देर तक मैं आपकी प्रैक्टिस क्लास चलाऊंगा, हर एक घंटे बाद आपको practiceset मिलते रहेंगे। गाइस आप जितना ज़्यादा हो सके उतना practiceset करते रहिए, ठीक है। देखो भारतीय संविधान के निर्माण में सबसे अधिक गंभीर प्रभाव जो है किसने छोड़ा? भारत सरकार अधिनियम 1935 ने, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला, निम्न में से कौन भारतीय संविधान के अनुसार सही नहीं है? ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नहीं है बात कर रहा है, जल्दबाजी नहीं करेंगे, थोड़ा सा समझने के बाद आंसर देंगे। देखो गाइज आप एग्जाम देने जाइएगा, आप दिमाग बिल्कुल स्थिर करके जाइएगा। जो मैंने आपको कल बताया था गाइस, आपको एग्जाम देने जाना है, लेकिन मेरे प्यारे भाई ध्यान रखना है, माता पिता का आशीर्वाद लेते हुए जाना है। माँ सरस्वती का आशीर्वाद आपके साथ है, हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं। निश्चित है कि एग्जाम में आपका स्कोर बहुत अच्छा रहेगा। बस आप एग्जाम में एकाग्र मन से और गाइस बिल्कुल धैर्य के साथ एग्जाम दीजिएगा, बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है। समय आपको बहुत मिलता है मेरे प्यारे भाई, सौ क्वेश्चन हल करने होते हैं, इसके लिए इतना समय दिया जाता है कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा पर्याप्त है, ठीक है। कौन सा सही नहीं है? अधिकरण भाग दस में उल्लेखित नहीं है, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति के स्वतंत्रता के गारंटी जो दी गई है, ये किस संविधान के अंतर्गत है? वो है अनुच्छेद नंबर 19 के अंतर्गत। किसके? अनुच्छेद 19 के अंतर्गत। अगला आपके सामने भू अभिलेखन यानी रिकॉर्ड के रख रखाव की जो जिम्मेदारी होती है ये किसकी होती है? भू अभिलेखन के रिकॉर्ड यानी कि जो भू अभिलेख के दस्तावेज होते हैं उनके जो गाइस रख रखाव की जिम्मेदारी होती है वो किसकी होती है? किसकी होती है? पटवारी की होती है, जिसके लिए आप परीक्षा देने जा रहे हैं यानी पीटी का। गाइस पीटी का एग्जाम देंगे, उसके बाद साढ़े चार हज़ार पदों पर लेखपाल की भर्ती आने वाली है। तो मेरे प्यारे भैया जी जान शिद्दत के साथ लगे रहिए, तो अगर जो आगे आपका नंबर होगा वो आपका ही होगा पटवारी का, ठीक है। अगला, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण तैरती है? लोहे की सुई जो है ये पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? जल्दी से आंसर देने की कोशिश कीजिए। बहुत बढ़िया, किसके कारण तैरती है? पृष्ठ तनाव के कारण। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखो मैं यहाँ पर इंतजार नहीं करता हूँ कि आप आंसर दें उसके बाद मैं आंसर गाइज आपको आंसर बताऊँ, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपका गाइज समय बहुत ही कम बचा है, तो इसीलिए मैं गाइज आपका रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है, समझा नहीं रहा हूँ, रिवीजन करवा रहा हूँ, इसीलिए आप जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। नहीं दे पाते कोई बात नहीं, मैं देते हुए आगे बढ़ रहा हूँ, आप जल्दी जल्दी देखते हुए चलिए, ठीक है, कंठस्थ करते हुए चलिए। अगला, सामान्य आंखों के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो है ये कितनी होती है? सामान्य आंखों के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी आपको बताना है ट्वेंटी सेवन। बहुत बढ़िया, क्या होती है गाइस स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी? 25 सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का कारण, या गाइस क्वेश्चन कहा जाए कि हमें थकान जो है ये किसके कारण होती है, 28 का आंसर आप बताएंगे। गजब का क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के शत प्रतिशत चांस इसके बन रहे हैं, जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। देखो, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का जो कारण है मुख्य रूप से वो है गाइस लैक्टिक एसिड या लैक्टिक अम्ल का एकत्रित हो जाना, यानी लैक्टिक अम्ल का संचय हो जाना। राइट हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। अगला, फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? क्वेश्चन नंबर उनतीस का आंसर आप बताएंगे। सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा?
बहुत बढ़िया मेरे प्यारे भाई, किसका उपयोग करते हैं? सोडियम बेंजोएट का। राइट हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? आपको बताना है जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है। बहत्तर बार मैंने आपको पढ़ाया है मेरे प्यारे भाई, हो सकता है कि एग्जाम में आपके तिहत्तरवां बार आए, क्योंकि आप जानते हैं गाइस कि मैंने ये क्वेश्चन आपको हर एक ढंग से समझाया है कि जो कोशिका का पावर हाउस है, कोशिका का शक्ति गृह है, ये किसे कहा जाता है गाइस? मैंने आपको बताया था माइटोकॉन्ड्रिया को। अगर आपको माइटोकॉन्ड्रिया ऑप्शन में नहीं मिलता है तो आप कहेंगे सूत्र कणिका को। किसको? सूत्र कणिका को, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। गाइस बीच में मैंने आपकी गद्यांश, बीच में मैंने आपके रीजनिंग, बीच में मैंने आपके अंग्रेजी के जो पैसेज हैं वो मैंने स्किप कर दिए हैं। आप गाइस टाइम नहीं रह गया है कि पैसेज में फालतू का पढ़ूँ और आपको समझाने की कोशिश करूँ, उतना टाइम नहीं रह गया है। जो आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट गाइज आपके चुनिंदा हुए प्रश्न हैं, या गाइस कहा जाए कि कम समय में ज़्यादा पढ़ने की कोशिश में, तो आपको गाइज अब मेन पॉइंट्स पर ही फोकस करना है, है ना। तो गाइज यहाँ पर मैं अब आपके वही प्रश्न करवा रहा हूँ जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा रामबाण है। क्वेश्चन है, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद है। अब आपको ये बताना है कि अन्वेषण का जो संधि विच्छेद होगा ये क्या होगा। थर्टी सिक्स का आंसर आप बताएंगे, सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अन्वेषण का संधि विच्छेद जो है गाइस ये है अनुधन एसड़, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, तामसिक का जो विलोम शब्द है ये क्या है? तामसिक। तामसिक का जो गाइस विलोम शब्द होता है ये क्या होता है? तामसिक का मतलब समझते हो क्या है? तामसिक का मतलब ये होता है गाइस, जैसे कहते हैं, जैसे आपको गाइस रात को खाना मिला है, आप ना खाएं, सुबह ही वही खाने की कोशिश करो तो उसे खाने को कहा जाता है तामसिक भोजन, ठीक है। मतलब कहा जाए मेरे प्यारे भाई तो गाँव की भाषा में जो बासी शब्द होता है वो आपका तामसी होता है, ठीक है। तो तामसिक का जो विलोम होगा या विपरीतार्थक शब्द होगा वो होगा आपका सात्विक। सात्विक मतलब ताजा बना हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सात्विक जो है ये तामसिक का विलोम शब्द हो जाएगा। आगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द डर का पर्यायवाची है? नहीं है। कौन सा क्या कह रहा है कि इसमें कौन सा शब्द डर का पर्यायवाची नहीं है? थर्टी एट का आंसर आप बताएंगे, जल्दी से आंसर दीजिए। बहुत बढ़िया। देखो गाइस यहाँ पर डर का पर्यायवाची नहीं है। देखो यहाँ पर भीत, त्रास, भय, ये डर के पर्यायवाची शब्द है, जबकि शीत जो है ये डर का पर्यायवाची नहीं है। नेक्स्ट, कौन सा शब्द इसमें पुल्लिंग है? कौन सा शब्द पुल्लिंग है आपको बताना है। थर्टी नाइन का राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? देखो गाइज मंत्रणा सभा, सभा एकत्रित की जाती है, मंडली बुलाई जाती है, मंत्रणा भी आपका गाइज स्त्रीलिंग है। न्याय जो है गाइज ये न्याय किया जाता है या न्याय अन्याय हो जाता है, है ना। तो क्या हो जाएगा? पुल्लिंग यहाँ पर न्याय हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, उर्वशी जो है ये किसका काव्य है? उर्वशी जो है ये किसका काव्य है? क्वेश्चन नंबर चालीस। बहुत बढ़िया, किसका है? देखो गाइस जो उर्वशी है ये किसका काव्य है गाइस? ये रामधारी सिंह दिनकर का है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे भाई ये हमने यहाँ पर इतने क्वेश्चन आपके कंप्लीट कर लिए चालीस। अभी समाप्त नहीं हुई क्लास, अभी गाइस मैं दूसरे सेट के चालीस क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट अभी कवर कर लेता हूँ, ताकि गाइस आपका कम समय में मैं ज़्यादा से ज़्यादा करवाने की कोशिश कर रहा हूँ तो आपका कंप्लीट हो जाए, ठीक है। चलिए हम दूसरे सेट की शुरुआत करते हैं। देखो भैया टाइम आपके पास है नहीं, बिल्कुल भी टाइम नहीं है, है ना। तो मैं जल्दी जल्दी करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आप आंसर दे ना दें, मुझे गाइस इस पर फर्क नहीं है, ठीक है। आप आंसर ना दे कोई बात नहीं, आप केवल चुपके से बैठे हुए देखते रहिए, ठीक है। आप बस में बैठ रहे हैं कोई बात नहीं, आप बैठकर देखते रहिए बस, ठीक है। आप बस में हैं, ट्रेन में हैं, जहाँ भी हैं, रास्ते में हैं, बस आप गाइस देखते हुए चलिए, ओके।
देखो देखो गाइस, जो टेक्निकल का फ़ायदा है ना, टेक्निकल दुनिया का सबसे ज़्यादा, डिजिटल दुनिया का सबसे ज़्यादा फ़ायदा आप ही उठा सकते हैं, क्योंकि आप गाइस चलते हुए भी पढ़ाई कर सकते हैं, बुक लेकर के चलते हुए पढ़ाई नहीं कर सकते हैं ना, लेकिन आप मोबाइल से अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, लैपटॉप से भी नहीं कर सकते हैं, मोबाइल लैपटॉप लेकर के चलते हुए थोड़ी कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे ना। तो मोबाइल से ही गाइस आप सबसे ज़्यादा सूटेबल तैयारी इस समय कर सकते हैं और उसके लिए मैं आपकी पूरी मदद कर रहा हूँ। हड़प्पावासी जो है ये किस वस्तु के उत्पादन में सबसे पहले थे? फर्स्ट क्वेश्चन इसमें आपका है। देखो गाइस ये फर्स्ट नहीं कहा जाए तो मेरे प्यारे भैया ये आपका मतलब दूसरे सेट का क्वेश्चन है, राइट हो जाएगा कपास। नेक्स्ट आपके सामने, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? किस वेद में प्राचीन वैदिक युग के संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? राइट हो जाएगा ऋग्वेद में, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद जो है गाइस जी सबसे पुराना वेद है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? क्वेश्चन नंबर तीन। बहुत बढ़िया गाइस, यहाँ पर देखो जो मौर्य वंश के जब सबसे ज़्यादा प्रमुख शासक थे वो कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य ने ही सबसे पहले पाटलिपुत्र को अपने साम्राज्य की, अपने गाइस कहा जाए तो उन्होंने राजधानी बनाई थी, ठीक है, कैपिटल बनाई थी। राइट क्या हो जाएगा आपका? चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट, यात्री इब्न बतूता जो है ये कहाँ से आया? क्वेश्चन नंबर चार, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया? फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए भैया। राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, जो यात्री इब्न बतूता थे ये कहाँ से आए थे? मोरक्को से। ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। हुमायूं नामा जो है किसने लिखा था? क्वेश्चन नंबर पाँच, हुमायूं नामा जो है किसने लिखा? जल्दी से आंसर देने की कोशिश कीजिए। बहुत बढ़िया, हुमायूं नामा जो है किसने लिखा गया? इस गुलबदन बेगम ने। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। 1905 में बंगाल विभाजन जो है ये किस वायसराय ने किया? देखो गाइज ये क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और जल्दी से आंसर देने की कोशिश कीजिए गाइज कि अगर समय बच जाए तो मैं इसमें तीसरा सेट भी आपका शामिल कर लूँ। देखो 1905 में बंगाल विभाजन जो है किस वायसराय ने किया? किस वायसराय ने किया? कर्जन ने किया। दूसरी बात आप याद रखिएगा भैया कि 1911 में जो बंगाल विभाजन है ये रद्द किया गया था, ये गाइज किया गया था, ठीक है, कब किया गया था? 1912 में, ओ सॉरी 1911 में शायद हुआ था, ठीक है, हाँ छः साल बाद हुआ था, तो 1911 में। और गाइस ये आपका किसके वायसराय में हुआ था? कर्जन के। अगला आपके सामने क्वेश्चन है, सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा की गई? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर दीजिए। सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा की गई? बहुत बढ़िया, किसके द्वारा? 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स के द्वारा। राइट हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्न में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? प्रेस सेंसरशिप जो है यह सबसे पहले किसने लागू की? जल्दी से आंसर देने की कोशिश करेंगे हमारे सभी प्यारे भैया बहन। राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, किसने लागू की? वेलेजली ने। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है बात कर रहा है, जल्दबाजी नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर देने की कोशिश करेंगे। देखो प्रार्थना समाज के जो गाइस संस्थापक थे वो थे आत्माराम पांडुरंग, ठीक है। आत्मीय सभा देवेंद्र नाथ टैगोर गलत, ये गाइस आपका गलत है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी ही आपका रॉन्ग आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने 1904 में लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया?
किसने 1904 में लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया? क्वेश्चन नंबर दस। बहुत बढ़िया, किसने दिया? राइट हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा यहाँ पर दादा भाई नौरोजी ने, जिसे गाइस भारत का वयोध पुरुष भी कहा जाता है। तो इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा, भारत का जो वयोध पुरुष है ये दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। वैसे भी आप याद रख सकते हैं भैया, दादा यानी दादा किसे कहते हैं? अपने बूढ़े को ना, तो दादा यानी वयोध, वयोध मतलब होता है वृद्ध पुरुष, ठीक है। तो यहाँ पर दादा भाई नौरोजी कौन से हो जाएंगे? वृद्ध पुरुष या वयोध पुरुष। नेक्स्ट गाइस आपको यहाँ पर क्या करना है, दिए गए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है एंड then यहाँ पर आपको गाइस कूट भाषा का प्रयोग करना है। देखो यहाँ पर मैं ज़्यादा आपको टाइम नहीं दूंगा, वैसे तो मैं इसके लिए आपको टाइम बहुत देता था गाइस कि आप मिलान करके और पाँच छः सेकंड का समय देता था, लेकिन अब बिल्कुल भी नहीं दूंगा। देखो यहाँ पर अब मिलान करो, जो एटलस है गाइस ये मोरक्को में है, ठीक है। जो गाइस ये किलिमंजारो है ये आपका तंजानिया में है, बहुत बढ़िया। जो गाइस चिम्बरोजो है ये आपका इक्वाडोर में है, और जो पायरेनिजी है ये आपका फ्रांस व स्पेन में है, फ्रांस या कहा जाए स्पेन, ठीक है। तो गाइस कुल मिलाकर के उल्टी बात कही गई है यहाँ पर, चार तीन दो एक, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई जो है ये कितनी है? भारत की पूर्व से लेकर के पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? जल्दी से आंसर देंगे हमारे सभी प्यारे भैया। राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी आंसर देने की कोशिश कीजिए। बहुत बढ़िया। देखो अगर मैं आपसे निवेदन करूं कि आप क्लास को लाइक कर दो तो आप गाइस ये बहुत ही ज़्यादा कहा जाए तो उचित नहीं होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि टाइम नहीं है और मैं आपसे कहूँ लाइक कर दो तो ये गाइस उचित नहीं होगा, है ना। तो अब कहने की आप बिल्कुल भी इंतज़ार ना किया करें, हमारे निवेदन करने का आप इंतज़ार बिल्कुल भी ना करें। ऐसा नहीं होता मेरे प्यारे भाई कि मैं आपसे निवेदन करूँ, हाथ जोड़ूँ तभी आप क्लास को लाइक करो, ऐसा नहीं ना। मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, गला बैठा हुआ है गाइस, पूरी रात नहीं सोते हैं, क्यों? क्योंकि आपके लिए मेहनत करते हैं ताकि आपके सपने पूरे हो जाएँ, जो भी आपका लक्ष्य है आपके लक्ष्य में मैं गाइस आपकी हेल्प कर सकूँ। तो इतनी तो जिम्मेदारी आपकी बनती है कि आप हमारी थोड़ी बहुत सपोर्ट तो कर ही सकते हैं। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा, ताकि गाइस जैसे ही आपके लिए क्लासेस अपलोड हो नोटिफिकेशन आपको समय से मिला करे। चलो यहाँ पर पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है उनतीस सौ तैंतीस, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। और गाइस ये अगर कहा जाए उत्तर से दक्षिण तो हो जाएगी आपकी बत्तीस सौ चौदह। नेक्स्ट, पर्वतों की निम्नलिखित श्रेणियों में से किस श्रेणी में हिमालय संबंधित है? आपको बताना है कि पर्वतों की निम्नलिखित श्रेणियों में से किस श्रेणी से हिमालय जो है यह संबंधित है। क्वेश्चन नंबर तेरह, जल्दी से आंसर दीजिए, राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, किस श्रेणी से हिमालय संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा भैया आपका, वो हो जाएगा यहाँ पर वलित पहाड़, ऑप्शन नंबर डी जो है ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है, भारत की लवण नदी या गाइस कहा जाए भारत की जो लवणीय नदी है ये किस नदी को गाइस कहा जाता है? बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जल्दी से आंसर देने की कोशिश करेंगे। बहुत बढ़िया। देखो गाइस लवणीय नदी या गाइस कहा जाए जो खारा मतलब होगा, लवणीय मतलब क्या होता है? साल्ट होता है ना, साल्ट मतलब नमक, यानी कुछ गाइस खारीय नदी होगी ना, क्षारीय में होगा, वो आपका लूनी हो जाएगा। दूसरी बात आप याद रखिएगा मेरे प्यारे भैया मित्र, जो अजमेर है वो लूनी नदी के किनारे ही है। आपसे ये पूछा जा सकता है कभी भी या एग्जाम में हो सकता है आ जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता ना। तो अजमेर जो है लूनी नदी के किनारे ही बसा हुआ, आज मेरे घर लूनी आई, ट्रिक मैंने आपको बता रखी है। अगला, भारत के किस भाग में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन नहीं है? गाइस यहाँ पर नहीं है बात कर रहा है, जल्दबाजी नहीं करेंगे। भारत के किस भाग में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन नहीं पाए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर पंद्रह। बहुत बढ़िया। किसमें नहीं पाए जाते हैं? पहला ही ऑप्शन देखो गाइस, पूर्वी घाट में नहीं पाए जाते हैं, जबकि अंडमान निकोबार, पश्चिमी घाट और उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में ये सदाबहार वन जो है ये पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर पूर्वी घाट में नहीं पाए जाते हैं। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, उत्पादन के चार कारक कौन कौन से हैं? उत्पादन के चार कारक कौन कौन से हैं? बहुत बढ़िया। भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यमी। कौन कौन से? भूमि होगी, श्रम करोगे, मेहनत करोगे, पूंजी आएगी और आप उद्यमी बन जाओगे। राइट क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट, अर्थव्यवस्था को सभी आवश्यक नियंत्रणों और विनियमों से मुक्त करना क्या कहलाता है? गजब का क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। एक बार फिर से ध्यान दीजिए, अर्थव्यवस्था को सभी आवश्यक नियंत्रणों और विनियमों से मुक्त करना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है मित्र? वो कहलाता है आपका उदारीकरण। क्या कहलाता है? उदारीकरण। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। महामंदी जो है ये आई थी कब? महामंदी जो है ये कब आई? क्वेश्चन नंबर एटीन, बहुत बढ़िया, कब आई? उन्नीस सौ उनतीस से अड़तीस के मध्य। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो है ये जारी किया जाता है किसके द्वारा? एक बार फिर से क्वेश्चन पर आप ध्यान दीजिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट जो है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा मित्र आपका, वो हो जाएगा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या का? ये गाइस जो क्वेश्चन है ना ये आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जानते हैं कि ये गाइस मैंने बहुत ही बार आपको पढ़ाया है, ठीक है। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था, या कभी-कभी आपसे क्वेश्चन इस प्रकार भी पूछा जा सकता है, पांचवी पंचवर्षीय योजना का जो गाइज नारा था वो क्या था, या पांचवी पंचवर्षीय योजना में मुख्य रूप से क्या पर्पस थे। तो क्या इस कुछ भी कहा जाए, ठीक है, विशेषता क्या थी, कुछ भी कहा जाए, बात एक ही है, ठीक है। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए, हर तरीके से आप फाड़ लेने के लिए आप तैयार हैं, हर तरीके से क्वेश्चन का निपटारा करने के लिए आप तैयार हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मूल्य उद्देश्य क्या है? गरीबी हटाओ। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। इतना गाइस मैंने आपको रटवा दिया है कि अब आपको चिंता करने की कोई बात ही नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद फर्स्ट में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत क्या है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद नंबर एक में क्या घोषणा की गई है कि इंडिया या फिर भारत जो है ये क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जल्दी से आंसर देंगे, राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा गाइस? राज्यों का संघ है। ऑप्शन ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, union of state, option A आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में एकल नागरिकता की जो अवधारणा है ये किस देश के संविधान से ली गई है? भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा जो है ये किस देश के संविधान से ली गई है? अगर आप तक हमारी आवाज़ क्लियर नहीं जा रही है तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा, गला बैठ गया है बोलते बोलते, ठीक है, क्योंकि जानते हो गाइस बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है क्लास लेने में, तो अगर आवाज़ नहीं जा रही है बहुत ही क्लियर, हालांकि तेज़ तो बोल रहा हूँ, बहुत ही तेज़ बोल रहा हूँ, लेकिन फिर भी अगर क्लियर नहीं जा रही है तो माफ़ कीजिएगा, ठीक है, माफ़ करने लायक होगा तो आप गाइस ईयरफोन प्रयोग कर लीजिएगा या आप वॉल्यूम थोड़ा तेज़ कर लीजिएगा। देखो जो एकल नागरिकता की अवधारणा है गाइस ये इंग्लैंड से ली गई है, राइट हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर गाइस आपके सामने मौलिक अधिकार दिए गए हैं, वहाँ पर आपके सामने अनुच्छेद दिए गए हैं। देखो क्वेश्चन नंबर तेईस में देखो, अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद सत्रह में ठीक है, गिरफ्तारी एवं निरोध का विरोध संरक्षण ये अनुच्छेद तेईस में गलत, ऑप्शन नंबर बी ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जो है ये किसके द्वारा होता है? भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? ट्वेंटी फोर, जल्दी से आंसर देंगे। बहुत बढ़िया। देखो जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति है ना, वाइस प्रेसिडेंट, इसके जो गाइस निर्वाचन होता है ये किसके द्वारा होता है? ये होता है संसद और दोनों सदन द्वारा, संसद के दोनों सदनों द्वारा गाइस इनका निर्वाचन होता है, या गाइस कहा जाए इनका जो चुनाव होता है ये किसके द्वारा होता है? तो संसद के जो दो सदन होते हैं उन दोनों सदन के द्वारा। अगला, जिले में प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था करते हैं, जिले में प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था जो है ये कौन करते हैं? ट्वेंटी फाइव, जल्दी जल्दी आंसर देंगे। देखो जल्दी से आंसर दो। देखो गाइस यहाँ पर आपसे क्या करा है कि जिले में प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था कौन करते हैं, कौन करते हैं? जिले के जो बेसिक शिक्षा अधिकारी होंगे वही तो करेंगे। राइट यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जिले के बेसिक शिक्षा अधिकारी, ऑप्शन बी आपका right answer, correct answer, perfect answer आपका हो जाएगा। आगे, रक्तदाब नापने का जो यंत्र है वो क्या है? रक्तदाब नापने का जो यंत्र है वो क्या है? जल्दी से आंसर दीजिए, राइट आंसर क्या हो जाएगा गाइस? बहुत बढ़िया, क्या है? देखो रक्तदाब नापने का यंत्र है स्पिग्मोमैनोमीटर, क्या है? स्पिग्मोमैनोमीटर, ऑप्शन ए जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब जो है ये कैसा होता है? खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब कैसा होता है? ट्वेंटी सेवन, बहुत बढ़िया, कैसा होता है? देखो गाइस जो खगोलीय दूरदर्शी होती है इससे बना प्रतिबिंब जो होता है ये काल्पनिक तो होता है, ये साथ में ये बड़ा भी होता है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटॉन जिनमें प्रोट सॉरी परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न रहती है क्या कहलाते हैं? तो इतना जल्दबाजी में मैं आपको क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ कि गाइस थोड़ा क्वेश्चन भी स्पष्ट नहीं पढ़ पा रहे। देखो समय नहीं है ना, तो आपको रिवीजन करना है, क्विक रिवीजन आपका चल रहा है समझ लो। गाइस क्या कह रहा है कि परमाणु यानी एटम जिसमें प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या जो है ये भिन्न भिन्न रहे, प्रोटॉन न्यूट्रॉन भिन्न भिन्न रहे, तो उन्हें क्या कहेंगे गाइस? उन्हें कहेंगे हम समस्थानिक। जब प्रोटॉन और प्रोटॉन गाइस आपका एक ही रहेगा तो उन्हें हम दूसरी बात कहेंगे, ठीक है, यानी समभारिक कहेंगे। और गाइस जब न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन एक समान होंगे तो उसे हम सम न्यूट्रॉनिक कहेंगे, ठीक है। इन सभी बातों पर आप ध्यान दीजिएगा। अगला विश्व सॉरी सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? ट्वेंटी नाइन। देखो सबसे अधिक क्रियाशील धातु है गाइस वो है पोटेशियम, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। गाइस आंख में जैसे लग रहा है कि हमारे आंख में कुछ गड़ रहा हो, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि गाइस सोए नहीं है ना, रात भर सोए नहीं है, पूरी मेहनत की है आपके लिए, पूरा कंटेंट तैयार किए हैं आपके लिए, पूरी जी जान शिद्दत लगा दी है आपके लिए, है ना। तो थोड़ा बहुत तो स्वास्थ्य में गड़बड़ी आएगी ही, कोई बात नहीं, इतना मैनेज कर लेंगे। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? बताएंगे। मानव शरीर के शरीर में जो गाइस पाचन का अधिकांश भाग है या भोजन जो है ये अधिकांश कहाँ पर पचता है, ये पूछा जा रहा है आपसे। कहाँ पर पचता है? छोटी आंत में, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला हिंदी का क्वेश्चन है गाइस, चितरंजन का विपरीतार्थक शब्द है। चिरंतन का विपरीतार्थक आपको बताना है। अब क्या बताएं आपको, मैंने पैसे छोड़ दिया है, आपका जो गाइस गद्यांश था वो छोड़ दिया है, सब मैंने बताया ही, टाइम वेस्ट करना कोई फ़ायदा नहीं है। देखो जो चिरंतन का विपरीतार्थक है वो है नश्वर, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा हवा का पर्यायवाची नहीं है? ध्यान दीजिएगा, नहीं है बात कर रहा है, जल्दबाजी नहीं करेंगे, जल्दी से आंसर देने की कोशिश करेंगे। थर्टी सेवन देखो गाइस यहाँ पर वायु, वायु, समीर, पवन, ये जो है गाइस ये हवा के पर्यायवाची सलिल नहीं है। अगला, जीवन जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? जीवन जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? थर्टी एट, बहुत बढ़िया, क्या होगा? जीवन जीने की इच्छा, इसके लिए एक शब्द जो होगा ये आपका क्या होगा, ये पूछा जा रहा है आपसे, जिजिप्सा होता है। क्या होता है भैया? जिजिप्सा होता है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। जीवन यापन करना ये होता है आपका जीविका। अगला, शब्द युग्म यदा कदा का सही अर्थ युग्म का चयन करें। यदा और कदा का सही मतलब क्या है? थर्टी नाइन, यदा और कदा, यदा, यदा का मतलब होता है मेरे प्यारे भाई जब, और कदा का मतलब होता है तब। क्या कहा? यदा का मतलब जब और कदा का मतलब कब, सॉरी <laughs> तब, ठीक है। तो यदा मतलब हो जाएगा आपका जब, मैं यहाँ पर लिख दूँ, जल्दबाजी करेंगे भूल जाएंगे, क्या फ़ायदा। देख लो यदा जो है गाइस इसका मतलब होता है आपका जब, ठीक है, और जो कदा मतलब होता है इसका मतलब होता है तब, ठीक है। तो जब और तब यानी ऑप्शन ए जो है ये राइट हो जाएगा। अगला, अंधे को दीपक दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? अंधे को दीपक दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? क्या है? बहुत बढ़िया, ना समझ को उपदेश देना। क्या होता है? ना समझ को उपदेश देना, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये रहा आपके सामने इसका आंसर। हालांकि अब आंसर आप क्या करेंगे, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिएगा, ताकि जैसे ही गाइस Question Paper आपका निकले वहाँ से मैं तुरंत आपके पास गाइस उसका एनालिसिस, एनालिसिस कर दूँ, ठीक है, आप तुरंत देख लीजिए। और इसके अलावा आपको अभी थोड़ी देर बाद फिर से एक practiceset मिलता है गाइस, आधे घंटे बाद फिर से मैं एक नए practiceset के साथ आपके साथ मौजूद होता हूँ। गाइस आप एग्जाम में, एग्जाम में हालने से पहले यानी कि एग्जाम में जाने से पहले ही मैं आपको इतना रटवा दूंगा कि आप बिल्कुल भी गाइस निश्चिंत होकर के जाइएगा, ठीक है। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेहनत कैसी लगी बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टाइम नहीं है। आप गाइस बहुत अच्छी लगी, बहुत बढ़िया लगी ये बताओगे, टाइम ही आपका बेस्ट होगा, कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। हमें अच्छी लगी गई ये गाइस बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, मुझे इतना ही अच्छा लग रहा है कि आप सभी जी जान शिद्दत के साथ पढ़ रहे हैं। आप सभी प्यारे भाई बहन इस बार अपने माता पिता के सपने को पूरा करने के लिए पूरी जी जान शिद्दत के साथ लगी हुई हैं, मुझे इसी बात पर बहुत खुशी है, ठीक है। मेरे प्यारे भाई आज के इस इंपॉर्टेंट इस महत्वपूर्ण practiceset में बस इतना ही। मिलते हैं कुछ ही देर बाद एक नए practiceset के साथ। और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको समय से तुरंत मिले। मिलते हैं दूसरे नए practiceset के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।